दर्शकों, अभी देश की जनता नोटबंदी से उभर ही नहीं पाई थी, तो सुनने में आ रहा है कि बहुत जल्दी अब जीएसटी भी लागू होने वाला है। हमारे बीच में उमा शंकर जी हैं, इनसे बात कर लेते हैं। व्यापारी हैं, किस तरीके का माहौल बना हुआ है उमा जी, शंकर जी बताएं।
देखो, मैं Bharat Tv के माध्यम से आ, हमारे व्यापारी भाइयों को एक बात हम बताएंगे।
जी।
हमारे ऊपर नए नए कर ला के परेशान किया जा रहा है और सच्चाई तो ये है, जब से नोटबंदी हुई है तब से लेके अब तक व्यापारी सही से संभल भी नहीं पाया और हमें ये एक नया तोहफा दे दिया गया जीएसटी का।
जी। जी।
और इसमें सुनने में आ रहा है हमें टैक्स से कोई परेशानी नहीं है।
जी।
ये बात हमने रामलीला मैदान में मीडिया के माध्यम से अरुण जेटली जी को बताया था
जी।
कि आप कर व्यवस्था लगाइए, हमें कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि वो कर हमें नहीं देना है, वो जनता को देना है। मगर उसके साथ साथ नए नए प्रावधान लाके हम व्यापारी भाइयों को परेशान किया जा रहा है, ये थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है।
जी। उमा शंकर जी, हम स-, हम लोग सरकार चुनते हैं फायदे के लिए, ये उल्टा कोथाराघात।
इस पे मैं ये बोलूँगा कि हमने भी बीजेपी को वोट दिया था और हमारी कम्युनिटी के लोग अधिक अधिकतर लोग जो हैं बीजेपी को सपोर्ट करते हैं।
जी। जी।
तो हमारे ये समझ में नहीं आता, जब बीजेपी सत्ता में आती है तो ऐसा रवैया क्यों अपनाती है और जब विपक्ष में होती है,
जी।
जैसे आप पिछले दिनों में जाएंगे अगर हम, तो 48 डिग्री 49 डिग्री सेल्सियस तापमान में हम लोगों ने कांग्रेस को, जब कांग्रेस जीएसटी ला रही थी तो उसका विरोध किया था और 26 डेज वो विरोध चला।
जी, जी। जी। चला।
और ये कांग्रेस ने समझ लिया कि जो हमारे देश के jewllers भाई हैं, व्यापारी भाई हैं, इस जीएसटी से परेशान होंगे, प्रभावित होंगे, तो कांग्रेस ने उसको बैक ले लिया।
जी। जी।
अब यहीं पे बात आती है कि उस टाइम भाजपा भी कहती थी कि जीएसटी सफल नहीं होगी, जीएसटी दुकानदारों के लिए परेशान करेगी और
जी। म-, व्यापारी वर्ग मर जाएगा, खत्म हो जाएगा।
हाँ, मतलब व्यापारी वर्ग पे एक दबाव बनेगा और इसके लिए भी भारत हमारा, भारत देश के जो व्यापारी वर्ग है और जो हमारा मतलब उसमें खुदरा बाजार भी है, Also trade associations,
जी। जी। जी, जी, जी।
आल्सो व्यापारी। मैं एक पर्टिकुलरली गोल्ड को लेके या किसी विशेष तौर को या विशेष चीज़ को ना बताते हुए मैं ये बताना चाहता हूं कि हर व्यापारी परेशान है।
जी।
इतनी मंदी मैंने अपने जीवन में, जीवन काल में देखी नहीं।
जी।
मुझे भी आज 18 साल हो गए व्यापार करते हुए।
तो मैं ये सरकार से एक अपील करना चाहता हूं, आप मेक इन इंडिया की बात करते हैं, स्किल इंडिया की बात करते हैं, कम से कम जो हमारे देश के अंदर व्यापारी व्यापार कर रहे हैं उनके लिए आप क्या फैसिलिटी दे रहे हैं, ये आप स्पष्ट नहीं कर रहे हैं।
जी।
आप केवल गुमराह कर रहे हैं कि जब हम नया ये टैक्स ले आए, फिर इसके बाद ये टैक्स ले आए, टैक्स टैक्स टैक्स। भाई ये भी तो सोचो कि हम व्यापारियों को सुरक्षा कितनी दे रहे हैं।
जी।
अभी एक नया मुद्दा आया है, एमसीडी द्वारा बार एमसीडी द्वारा जो व्यापारी भाई हैं उनकी छोटी छोटी शॉपकीपर्स वाले हैं,
पार्किंग। जी। जी।
उनके कन्वर्जन चार्ज जमा नहीं किए जा रहे हैं। कल मैं मार्केट में गया और कम से कम 20 लोगों ने, 50 लोगों ने कहा कि वर्मा जी अब क्या करना है।
जी।
तो मैंने कहा कि इसी सरकार ने, इसी एमसीडी की सरकार ने ये एक प्रस्ताव पारित किया था कि जो भी दुकानदार भाई हैं हमारे, उनको एक रिलीफ देने के लिए इन्होंने एमसीडी से जो कमिश्नर साहब से मिलके और कमिश्नर से आपस में बैठ के एक इन्होंने एजेंडा पास किया था कि आगे कोई कन्वर्जन चार्ज 2018 के बाद ना कन्वर्जन चार्ज और ना कि पार्किंग लेंगे।
लेंगे।
क्योंकि जब ये जयपाल रेड्डी जी ने कानून बनाया था उस टाइम उन्होंने भी कहा था ये मात्र 10 इयर्स के लिए लगाया जा रहा है और हम लोग 10 इयर्स they चुके हैं, हमें ज़बरदस्ती का परेशान किया जा रहा है।
जी। जी, जी।
कई हमारे व्यापारी भाई अभी एमसीडी का जो कन्वर्जन चार्ज है वो जमा कराने के लिए गए तो उन्होंने कहा गया कि भाई आप पार्किंग साथ में दीजिए, विदाउट पार्किंग के आपका टैक्स नहीं जमा होगा।
जी।
तो मैं सरकार को, केंद्र सरकार को, एमसीडी में भी केंद्र की ही सरकार है, एक ही बात है भाई, हम कहें एमसीडी अलग है भाजपा अलग है, वो ऐसा कुछ नहीं है, एक ही बात है।
सरकार है, बिल्कुल। जी, जी, एक ही बात है।
तो मैं ये आपके channel के माध्यम से ये बताना चाहता हूं कि हमारी सरकार को व्यापारियों के लिए एक तवज्जो देनी पड़ेगी, अन्यथा हमारे देश का व्यापार चरमरा गया है। कुछ व्यापारी तो ये सोचने लगे हैं कि हम अपनी दुकानें बंद करके कोई हमें ऐसी कोई नौकरी मिल जाए या हमें कोई छोटा मोटा ऐसा व्यवसाय मिल जाए जिससे हमें टैक्स ना देना पड़े।
जी। सरकार कहती है व्यापारी वर्ग चोर है।
अब ये बात तो बड़ी विचित्र है कि अगर व्यापारियों को चोर साबित करने पे या चोर बताना
चोर चोरी साबित है। काला धन जो निकला उन्होंने अपने ही देश पर कुठाराघात करा, विदेशों से तो काला धन आया नहीं। बूंद बूंद पाई पाई करके जो आप लोगों ने, हम लोगों ने जोड़ा, वो काला धन।
नहीं। राहुल भाई, इस पे मैं एक बात बोलूंगा, व्यापारी भाई ऑनेस्ट है और ऑनेस्टी से अपना कर देता है।
और इस देश की सरकार को समझ लेना चाहिए कि हमारे देश के व्यापारी भाई टैक्स देके, रेवेन्यू देके, जो देश के अंदर रेवेन्यू इकट्ठा होता है उससे सरकार चलती है, ना कि सरकार से व्यापारी चलता है।
जी। बिल्कुल ठीक।
मैं सरकार को ये बताना चाहूँगा कि हम लोग टैक्स देते हैं, उसी से आपको तनख्वाह मिलती है।
जी।
तो ये कहना, व्यापारियों को चोर साबित करना, ये बहुत ज़्यादा मतलब देश के व्यापारियों के साथ विश्वासघात वाली बात होगी।
उमा शंकर जी, क्या आप व्यापारी भाइयों से अपील करना चाहेंगे इस दुख के संकट के साये के अंदर क्या करें?
इन्होंने फर्स्ट जून का अल्टीमेटम दिया है।
जी।
हम लोग अपनी स्ट्रेटजी तय कर रहे हैं, क्या हम इस दहशत के साय में व्यापार कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे।
जी।
आगे का जैसा भी होगा हम आप लोगों को सूचित करेंगे और क्या-क्या हमें बाध्यताएं लगाई हैं, किस तरीके से हमें परेशान किया जा रहा है, वो सब हम लोग, हमारी ट्रेड एसोसिएशन जो राष्ट्रीय ट्रेड एसोसिएशन है, वो इस पर निर्णय करेगी क्या होगा।
जी। जी जी। सूरत सूरत तो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा रहा है।
अब देखते हैं, अभी हमने, हम इस पे जीएसटी पे एक बात और बोलना चाहेंगे।
जी।
अभी हमने 46 डेज, इतिहास में कोई दुनिया का देश उठा के देख लीजिए, या जब से हमारा भारत आज़ाद हुआ है तब से लेके अब तक 46 दिन तक हम लोगों ने रेगुलर हड़ताल रखी और कोई उग्र प्रदर्शन नहीं किया।
जी। जी।
हमने शांति का परिचय, शांति का परिचय दिया कि हम व्यापारी भाई किसी सरकार के खिलाफ नहीं है, आपकी व्यवस्था के खिलाफ नहीं है, आपके खिलाफ नहीं है, मगर हमें जो जबरदस्ती परेशान किया जा रहा है इसके खिलाफ हैं।
शांतिपूर्वक। जी। उमा शंकर जी, अच्छे दिन ये हैं या वो थे जो निकल गए? एक लाइन में जवाब।
अच्छे दिन की तो परिभाषा ये है ना वो अच्छे दिन थे ना ये अच्छे दिन है। अच्छे दिन जब आएंगे जब चारों तरफ से हम खुशहाली देखेंगे। हाँ, मैं ये कहूंगा कि कांग्रेस के शासन में व्यापार अच्छा था।